हल षष्ठी भगवान कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। यह कृष्ण जन्माष्टमी से दो दिन पहले षष्ठी को मनाया जाता है। इस दिन माताएं अपने पुत्र की दीर्घायु के लिए पूजा पाठ करती हैं और व्रत रखती हैं। वहीं नवविवाहिता इस व्रत को संतान सुख की कामना के लिए करती हैं। आइए जानते हैं इस हल षष्ठी महत्व, डेट और शुभ। हल षष्ठी की शुरुआत 4 सितंबर की शाम को चार बजकर इकतालीस मिनट पर होगी। इसका समापन 5 सितंबर को दोपहर में तीन बजकर छप्पन मिनट पर होगा। इस प्रकार पंचांग के अनुसार का उदया तिथि के नियमों को ध्यान में रखते हुए 5 सितंबर को यह व्रत रखा जाएगा। यह व्रत भगवान कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी को समर्पित होता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार द्वापर युग में भाद्रपद मास की षष्ठी को श्री कृष्ण के जन्म से पहले शेषनाग ने बलराम के रूप में जन्म लिया था। मान्यताओं के अनुसार बलराम जी का प्रमुख शस्त्र हल और मूसल थे, इसलिए उन्हें हलधर भी कहा जाता है। यही वजह है कि उनके जन्मोत्सव के दिन को हल षष्ठी के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन हल से जोती गई किसी भी वस्तु को सेवन नहीं करना चाहिए। खास तौर पर जो महिलाएं व्रत रखती हैं, उन्हें भूलकर भी जमीन से पैदा हुई चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन व्रत रखने वाली महिलाएं तालाब में पैदा होने वाली वस्तुएं जैसे तिन्नी का चावल, कैरमुआ का साग, पसही के चावल खाकर व्रत रखती हैं। इसके साथ ही इस व्रत में गाय के दूध, दही और की घी का सेवन भी नहीं करते हैं, बल्कि इस दिन भैंस के दूध, दही और घी का सेवन किया जाता है।